उमेश पाल की हत्या के बाद पुलिस द्वारा नाबालिग बेटों को उठाए जाने के मामले में माफिया अतीक अहमद की पत्नी शाइस्ता परवीन ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन ने हाई कोर्ट में बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका दाखिल की है। उन्होंने हाईकोर्ट में अपने बेटों अहजम और आबान को प्रस्तुत करने की मांग की है। याचियों के अधिवक्ताओं की ओर से मामले की तुरंत सुनवाई के लिए कोर्ट में निवेदन किया गया, लेकिन कोर्ट ने तुरंत सुनवाई से इनकार कर दिया। कोर्ट ने प्रक्रिया के तहत आने पर सुनवाई करने के लिए कहा। हाईकोर्ट में अतीक अहमद के भाई अशरफ की पत्नी जैनब, बहन आयशा नूरी और उनकी बेटी को लेकर भी एक बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दाखिल की गई। याचिका में मांग की गई है कि हाईकोर्ट में इन तीनों को भी पेश किया जाए। आरोप है कि 28 फरवरी से ये तीनों भी पुलिस की अवैध हिरासत में हैं। अतीक अहमद की ओर से वकीलों ने हाईकोर्ट से शुक्रवार को ही इस मामले की सुनवाई करने की अपील की थी, लेकिन हाईकोर्ट ने समय की कमी के चलते सुनवाई से मना कर दिया है। अब होली के बाद इन याचिकाओं पर सुनवाई होगी।